आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोड़ो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनोट करें अमल के रूप में उसरजन करते हैं या उसरजित करते हैं तो स्टूडेंट्स यूरिक अमल जो है अब यह है क्या होता है इसके उसरजन में जल की अत्यदिक कम हम कह सकते हैं नदन्य अशक्ता होती है तो यूरी कमल जो है यह है ठोस रूप में उसर्जित किया जाता है अर्थात इसके उसर्जन में जल की अत्य दिक कम या नगन्य आशिक्ता होती है तो हम कह सकते हैं जो यूरी कमल का जो उसर्जन है या फिर यूरी कमल का उसर्जन करने वाले जो प्राणी है ये कहलाते हैं यूरी को टैलिक प्राणी तो पक्षी हम कह सकते हैं ये किस प्रकार के हैं ये यूरी को टैलिक प्राणी है यूरी को टैलिक प्राणी होते हैं और ऐ यह है विवस्ता या यह है अनुकुलन जो है यूरीकमल के रूप में उसर्जन जो किया जाता है यह है अनुकुलन जल की कमी को कुरा करने के लिए किया जाता है या फिर हम कह सकते हैं कि जल की कमी को कम करने के लिए यह है जो यूरीकमल का उसर्जन जो है किया जाता है तो चल प्रकार का अनुकुलन पाया जाता है, तो हमने लिख लेते हैं जल के जीवो में, तो लिखेंगे जीवो में जल के सरक्षन के लिए इस प्रकार का अनुकुलन पाया जाता है, दूसरा option देखते हैं, शेश जल को बाहर निकालने में, तो ये भी हमारा option जो है गलत होगा, option C है शरीर के जल को सरक्षित रखने में तो हमारा option C जो है बिल्कुल सही उतर है जैसा कि हमने आपर डिस्कुस किया है और option D दिया गया है शरीर से जल को बाहर निकालने में तो ये भी हमारा option जो है गलत होगा option C जो है बिल्कुल सही उतर है पक्षचरी से बारवी से लेकर नीट आयाइटी जेई वो एडवांस के लेवल तक एक करोड से जादा चात्रों का भरोजा आज ही डाउनुट करें डाउटने डाप या वच्चाप करें अपने सारे डाउट्स आच चार्सो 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 पर